हाई फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आई होब कि आप अच्छे होंगे तो आज हम कलास 11 का टॉपिक लाहें आपका पार्ट 5 पार्ट 5 में पढ़ना है आपको अपवर्त तथा अपवर्त कोण ठीक है अपवर्त तथा अपवर्त कोण जदि आप इंगलिस मेडिया में पढ़ना चाहते हैं तो इसको बोलते हैं मल्टिपल और सब मल्टिपल अपवर्त को बोलते हैं मल्टिपल और अपवर्त को बोलते है sub multiple तो आज को मेरा यहीं topic रहेगा जैसे अपवरते यानि multiple और sub multiple अपवरते अपवरत कहने में थोड़ा हम लोगों अजीब सा लग रहा है तो हम बार-बार use करेंगे multiple sub multiple तो multiple of formula के बारे में आप लोग नाम सुने या आप क्लास 11 में अभी है आप क्लास 12 में जाओगे तब भी आपको पढ़ना है मल्टिपल सब मल्टिपल का इसका पहुत इस लिए हम मल्टिपल और फर्मूला को बहुत ध्यान से घराई से अध्यान करेंगे और उसको साथ में प्रूब भी करेंगे फर्मूला याद के साथ साथ जदि आपको प्रूब करने आ गया तो समझेए कि आपका मल्टिपल आप एंगल बहुत अच्छा कम्प्लिट हो गया और किसी भी कोचन करने में आपको इजी होगा ठीके पुर्फ हो टने पहले टॉपिक डालते हैं टॉपिक का नाम है अपवर्थ कहते किसको है multiple कहते किसको है तो multiple का definition पहले लिख लिए आइए आपको multiple का definition निमता है इसका परिभासा देखिए इसका जो परिभासा होता है कि ठीटा के पुडांक ठीटा के पुडांक गुणज अर्थार्थ आपको समझाएंगे फिर ठीक है अर्थार्थ टू ठीटा ठीटा फोर ठीटा आदी ठीक है एक क्या है अपवर्दे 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 यानि इंग्लिश में बोलते हैं इसको मल्टिपल कोन कहलाते हैं कोन कहलाते हैं यह तो मल्टिपल कहुआ इसी में हम सब मल्टिपल कह सिकते हैं जबकि ठीटा बाई टू ठीटा बाई ठीटा बाई थ्रे ठीटा बाई फोर आदी यह हमारा अपवर्दे अपवर्दे यानि इंग्लिश में क्या बोलते हैं कि सब मल्टिपल कोन कहलाते हैं तो मल्टिपल का पलेठेश बाई इतने सा सीखेंगे उसके बाद सब मल्टिपल का सीखेंगे थीटा के पुढान के गुणाज, यानि थीटा के पुढान गुणाज, गुणाज का मतलब का होता है, जिसे दो का गुणाज लिखना होता है, तो क्या लिखते हैं, दो, दो दिन के चार, दो दिन के चार, दो दिन के चार, दो दिन के चार, दो चार, दो चार, दो चार, दो ऑपवर्द तक यही Richardson मुल्टिपल कौन कहली आते हैं जीसे पुल दीजागा должны साइन टू क्षिटा यह कौब न Evans scooter मौल इंगाइसं फ़र्मूला बनता है sin 2 θ, sin 3 θ, 10 3 θ, sin 4 θ, जितना भी फर्मुला बनता है ओ system ход loop angle का फर्मुला है जब्कि, जब फिर्टा में 2 कर देगे, बाई में 2 कर दिये, यहाँ 3 कर दिये, यहाँ 4 कर दिये जब बाटा में हो जाता है, 2 3, मतलब कि फिर्टा को पाट देते हैं, उसको क्या बोलते हैं? अपवर्थक अनि सब multiple कों कहला आते हैं तो आपको ज्यादा से ज्यादा focus किस पर करना है multiple एंगल पर ज्यादा focus करना है अपवर्थे कोंड पर ठीक है? इस पर भी आपको focus करना है लेकिन जहां तक के उमीद है कि इसका आप लोगो उतना इवज अब आने वाला नहीं है ठीक ह तो उम्मिद करते हैं कि आप लोग को आज multiple of angle अपवर्थे कोण और सब multiple of angle या अपवर्था कोण समझ में आया होगा अब हम सीखेंगे इसका कितना formula होता है सारे formula को पहले एक जगा लिखेंगे लिखेंगे के बाद हम बारी बारी से सबको क्या करेंगे प्रूप करेंगे चलिए इसको आटा करके हम पहले फर्मगा लिखेंगे देखेंगे बहले लिख लेते हैं multiple angle ठीके multiple angle में सबसे पहले आपका first formula है sin 2 theta sin 2 theta का formula होता है 2 sin theta into cos theta ठीके आपको कुछ इसमें और बात चीपा हुआ है उसको भी बताएंगे ठीके ना दुसरा और एक होता है sin 2 theta का formula यह होता है 2 10 theta बटा 1 plus 10 square theta ओके इसके बादा है तिसरा cos 2 theta cos 2 theta का होता है cos square theta minus sin square theta और होता है इसका formula cos 2 theta का इसमें और एक formula इसका होता है यह होता है 1 minus 2 sin square theta और एक होता है इसका cos 2 theta का उसको भी लिख लेते हैं यह होता है 2 cos square theta minus 1 और एक इसका formula होता है इसको भी लिख लेते है cos 2 theta का यह होता है 1 minus 10 square theta बटा 1 plus 10 square theta यह तो sin और cos का होता है अभी हम 10 का भी लिखेंगे ठीक है यहाँ पर आते हैं 7 हो गया 8 वा दिखेंगे 10 2 theta का 10 2 theta का हो जाता है 2 10 theta बटा 1 minus 10 square theta इसका next है cot 2 theta आजा cot 2 theta cot 2 theta का क्या हो जाएगा देखिए cot square theta minus 1 बटा 2 cot theta ठीक है अब 3 वाला देख लेते हैं sin 3 theta का 3 sin theta का हो जाएगा 3 sin theta minus 4 sin q theta ओके इसके बाद एक आरा नमबर आजाएए यह होता है cos 3 theta का फर्मुला देखिए cos 3 theta का होता है 4 cos q theta minus 3 cos theta ओके और एक लास्ट है एक आरा नमबर देख लिए 10 3 theta का 10 3 theta का होता है 3 10 theta minus 10 q theta बटा 1 minus 3 tan square theta ओके यह हमारा 11 फर्मुला होता है देखिए अब इसको थोड़ा समझेंगे उसके बाद इसको प्रूब करेंगे इसमें समझना क्या है देखिए यहाँ पर sin 2 theta का फर्मुला दोब है दोब देने का मतलब इसका यहाँ है कि sin 2 theta का फर्मुला आप से पूछा जाए बताए तो आप कौन-कौन सा फर्मुला बताएगा हो सकता आप यह भी बोल सकते हैं और यह भी बोल सकते हैं तो कब किसको यूज़ करेंगे यह पले समझेंगे देखिए जब sin 2 theta का फर्मुला आपको मालो की sin 2 theta आया है और आपको एंसर लाना है 10 के रूप में तो बताओ कि यह ज़़ी फर्मुला आप यूज़ करोगे धर कभी 10 आएगा नहीं आएगा हम किसको यूज़ करेंगे इसको यूज़ करेंगे तो हमको पाता होना चाहिए क्या लाना है हम क्या करने जा रहे हैं हम कौन सा फर्मुला रखेंगे तो हमारा कंबिनेशन कहां बनेगा इस बात को ध्यान देना बहुत ज़़ी है ठीके क्या ध्यान देंगे इसलिए हम यहीं बात ध्यान देनेंगे इसलिए आपको समझा दिये कि जोगी डाउट रहता है आप लोगो डाउट बिना रहे हैं आपको देखेंगे कि क्या लाना है उस पर डिपेंट करता है और इस पर देखेंगे क्या अप तो कोई डाउट नहीं रहा कि कौन सा कप फरून लगाएंगे जब जैसे हो सकता पड़े उस तरश उसको फरून को रख लेंगे फायटिंग नहीं कर रहे हैं ऐसे आपको मजा कर मजात नहीं कर रहे हैं आपको बताएं कि ऐसे करना है ठीक है अब देखिए अब कुछ नहीं करना है ध्यान दिजिएगा और एक इसमें डाउट रात क्या चीपावर रहता है कि आपने कभी देखा होगा कि सर आप पो कोर्शन पूछना चाहिए था आप लेकिन पूछे नहीं पूछे रहे हैं कि आप पूछे नहीं पूछ रहे हैं कोई नहीं हम बताते हैं आपको यह देखिए आपका लिखा हुआ है टैन टू ठीटा बाबू ठीक है टैन टू ठीटा लिखा है और यहीं बात आपके दोस्त ने बोला है कि हम टू टैन ठीटा का फर्मूला पढ़े ह आपको हमने पठाया टैन टू ठीटा और आपके दोस्त ने पढ़कर आगया टू टैन ठीटा तो कहोगे कि सर आपने तो गलत पढ़ा दिये बोलोगे नहीं बोलोगे बोलोगे बोलना चाहिए नहीं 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 बोलना चाहिए कैसे देखो टेंट टू ठीटा का हो या टू टेंट ठीटा का हो दोनों का बात एक ही है दोनों का फर्मूला एक ही रहता है ठीक है एक ही होता है कहीं कहीं बुक में टू टेंट ठीटा का उच कियाता है और कहीं कहीं टेंट टू ठीटा का उच कियाता है दोनों में कोई फर्क नहीं है दोनों सेम है तौ में नहीं चाहिँ है कि हमने तो गलत पढ़ लिया हम ने तो सहीं पढ़ लिया ऐसा कुछ बात नहीं है दोनों का मतलब स मि YEAH दोनों का फर्म WarumStan सब्सक्राइब नहीं होता है इसलिए दो डाउट था ठीक हमने सुचा कि आप लोगो अभी स्टाइट किये हैं मल्टिपल ऑफ एंगल तो तो आपके मन की भात को निकाल करके आपके सामने रखे हैं ठीक है ताकि आप लोगों को करन्फीजनर रहें दिकत ना आएं ओके तब देखिए इतना होता है मल्टिपल ऑफ एंगल में फर्मूला अब हम इसको देखिए बावो क्या करेंगे बारी-बारी से इसको पूरूप करेंगे चा करेंगे प्रूप करेंगे, कैसे प्रूप करेंगे, ध्यान से देखिएगा, पहले हम साइन टू ठीटा को प्रूप करेंगे, उसके बाद हम साइन टू ठीटा का प्रूप करेंगे, मतलब दोनों को प्रूप करेंगे, टैन भी लाएंगे, साइन भी लाएंगे, कॉस भी लाएंगे, याने सबको पुरूब कर देंगे यह पुरूब करना ना बहुत तीजी है बस आपको एक बात फर्मूला याद कर लो उसके बाद फर्मूला पुरूब करने में कोई बड़ी बात नहीं होती है बहुत छोटी से माइनर सी बात है आप लोग थोड़ा ध्यान दोगे एकदम पुरूब कर देता है तो बड़ी बात होती है नहीं नहीं बड़ी बात नहीं हाँ आप के रिए बढ़ी है क्योंकि आप अभी क्लास जिले बेंद में आप करना सिखें गे तो आपको खूद मोटिभेकर रहेगा हमें सारे हमको तो फर्मूला पूरूब करने आता तुमको तो आता है क्या ऐसे भी बोल सकते हो बोलोग नहीं बोलोगे जरूर बोलोगे ठीक है चलिए हम आपको सिखाने की कुछिस करेंगे चलिए अब हम प्रूप सिखेंगे बारी-बारी से ठीक है पहला ले देते हैं साइन 2 ठीटा का फवलना का लिक गए था हम 2 साइन ठीटा इन्टो कॉस ठीटा यह है हमारा LHS और यह हमारा RHS हम इसको ले करके इसको पुरूप करने जा रहे हैं तो क्या करेंगे देखिए हम लोचे से चलते हैं हेलेख इस में क्या है, साइन 2 ठीटा कहने का मतलब हैù कि ठीटा कि डू है, ठीक है, तो 2 के बदले हम का लिष सकते हैं, साइन का साइन क्जिड हम रिए का एन 2 ठीटा के बदले ठीटा पलस ठीटा हमने लिख लिया énorme थीटा थीटा को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा टू थीटा अब हम क्या करेंगे इसको इस थीटा को माल लेंगे आलफा और इस थीटा को माल लेंगे बीटा इस थीटा को माल लेंगे बीटा तो क्या हो गया हमारा साइन आलफा पलस बीटा बन गया आलफा पलस बीटा है ठीक है या आप इसको ऐसे मान सकते हो आलफा बिटा ना मान करके e b मालनों क्योंकि sin a plus b का फर्मुला आपने पढ़ा है तो इसको a माल लिया और इसको b माल लिया ऐसे sin a plus b का फर्मुला आगया ऐसा आपने पढ़ा है लेकिन जदी हम आलफा बिटा भी मालते हैं यहां आलफा नहीं है अचले साइन ए पलस बी का फर्मूला क्या होता है लिखिए याद है ना साइने इंटू कॉस बी पलस कॉसे इंटू साइन भी यह अपका फर्मूला होता है अब क्या करेंगे ए बी का मान देने पर दिखो ए तथा ए बी का मान देने पर ए बी का मान देगी है तो क्या हो जाएगा साइन ठिटा और यहां से क्या हो जाएगा कॉस ठिटा अब पलस यहां से देखिए क्या हो जाएगा कॉस ठीटा और साइन ठीटा अब देखिए साइन ठीटा इंटू को जोड़ देंगे तो एक कितना जाएगा दो साइन ठीटा इंटू को सठीटा देखिए आपका फर्मुला रूप हो गया आया कर नहीं समझ में देखिए यहां आपको थोड़ा बना हम जानते हैं हम पता है कि आप कहां पर डाउट में होंगे यहां पर यहां पर डाउट में रहने कोई जुरूत नहीं है साइन ठीटा इंटू कोस्ट इटा कहो चाहे कोस्ट इटा इंटू साइन ठीटा कहो उससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है यहां साइन ठीटा इंटू कोस्ट इटा कहो दोनों बात में फर्क नहीं है पहले इसको लिसकते हैं चाहे इसको पहले लिसकते हैं बाते की हैं टेहां हमने पुरूप करते दुनों को जोड़ दिया दुन ऊएग जय साथा एक और दो इसाज थीटा Is अर दो को जोड़ दिये हैं टो साइन थीटा कॉस्षीटा पुरूट हमने कर दिया आप चलिये और एक sin 2 theta का फर्मूला होता है, जो कि आपको अभी हमने पढ़ाया था, किस में 10 में 10 में पढ़ाये हैं, तो उसको छोड़ कर जाओगे, फिर वो रोने लगेगा ना, नहीं रोएगा नहीं, हसने लगेगा, हसने लगेगा नहीं, रोएगा, क्या करेगा, हसेगा, देखो कैस से 2 10 theta बाटा 1 plus 10 square theta लानी है, तो क्या करेंगे, हम इसको प्रूब करेंगे, तो पल इसको हटा लेते हैं, उसके बाद sin 2 theta, हम लाने की कोशिस करेंगे, ओके, आईए, आईए, देखिए, अब हम इसको प्रूब करते हैं, तो आपका RHS हो जाएगा, तो हम चलते हैं, मेरे सोन मेरे बाबू, RHS नहीं, LHS से चलेंगे, LHS से चलेंगे, ठीक है, LHS में क्या है आपका, sin 2 theta, तो आप जानते हैं कि sin 2 theta का फर्मला क्या होता है, अभी आपने पढ़ा, क्या पढ़ा बाबू, 2 sin theta into cos theta, आपने पढ़ा या नहीं पढ़ा, पढ़ा नहीं, पढ़ा या नहीं पढ़ा, ओके, आईए, तो देखिए, क्या करेंगे, हम इसको करते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे, क्या करेंगे, क्या हमारा इतना पुरूफ हो जाए, तो देखिए, 2 sin theta into cos theta है, तो देखिए, हम लाना है, 2 10 theta बाटा, 1 plus 10 square theta, तो कुछ नहीं तो इसमें हम एक से भाग दे देंगे, क्या दिकत हुआ क्या, आपको दिकत है क्या, नहीं ना, तो नहीं दिकत हैं तो आईए, तो 2 sin theta into cos theta बाटा 1, अभी हम ने देखिए, बीडियो बाषा, आई स्टार्ट कर दिये, मैस की स्टार्ट किये हैं क नहीं किये, मैरा सब दरा मेहनत बिकार हो जाता, ठिके, म से किसी भाग देंगे तो कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है यांति आप में भी 1 से भाग देंगे तक आप भी चेंड नहीं होगे आप ही रहोगे ठिक है ऐसा बात नहीं है स्रिमाजां कर रहे है ठिक है सोच सकते आप इस one के बदले हम लिख सकते हैं cos gras theta, plus sin убий ар box theta यो one के बदले फर्मूला होता है ना cos square theta plus sin square theta बराबर एक होता है, तो इस एक के बदले हम cos square theta plus sin square theta लिख लिख लिए अब देखिए हम क्या करते हैं ध्यान से देखिएगा 2sinθ into cosθ इसको जियों कातियों लिखेंगे 2sinθ into cosθ बाई देखिए cos²θ plus sin²θ इन में से देखिए क्या कमन मिल रहा है कुछ तो कमन मिल नहीं रहा है तब भी हम इसमें से जबरजस्ति कमन लेंगे कैसे कमन लेंगे देखिएगा देखो यहाँ पर cos²θ है हमको लाना है कि 1 plus 10²θ किस तरह नीचे आ जाए तो देखिए हम क्या करेंगे यहाँ से cos²θ कमन लेते हैं तो cos²θ हमने कमन ले लिया जब यहाँ से cos²θ कमन ले लिया तो क्या बच गया 1 यहाँ से cos²θ कमन था नहीं तब भी हमने लिये हैं तो क्या करना पड़ेगा साइन स्क्वाइर ठीटा बाटा cos²θ आपने बोलोगे कि सर ने क्या कर लिया आपने हमको तो बिल्कुल समझ में नहीं नहीं हमको नहीं समझ माया देखिए आपको हम अभी बताते हैं आपको समझ म फैने आएगा देखिए cos²θ प्लस sin²θ था ओके अब क्या करेंगे हम यहां से हमने फॉस भोर ठीटा कमल लिया यहां पर one बच लाग और हमने यहां पर क्या किया किsin²θ बाटा cos²θ ऐसा हमनने कर लिया कैसे की यह देखिना देखो यहां से हम कॉस स्क्वाइट ठीटा कमन लिए ठीक है ले लिए जब कमन लिए तो क्या मुझे हैं पर one अब पलस अब इसमें से हमको साइन स्क्वाइट ठीटा में कॉस स्क्वाइट ठीटा तो कमन मिल नहीं रहा था तो हमने क्या किया इसमें कॉस स्क्वाइट ठीटा तो फिर का जाएगा हमारा sin square theta तिया ही काम हमने किया उपर cos square theta से गुना कर दिया था और नीचे भी cos square theta से भाग ज़िए था मतलब 2 दिये और 2 ले लिये मतलब बात खतम तो वहीं काम हमने भी किया था तब हमने ऐसा जब किया तो मेरा अगला step मिल गया क्या कि इसमें भी cos square theta common मिल गया था तो हैं called टिटा कमन देलिगा तहां कमन देले तहां पर वन बच गया प्लस साइन स्कॉर्ड खीटा तो बच गया ऊपर में निच्चे कॉस त्टा बच गया तो इसलिए हमारा इतना आया है तो आई होब कि आप लोग को समझ में आ गया होगा अब देखिए यहां से क्या करेंगे यहीं स्वर्मुला ने भचाएं फिता अब आए अब दिखे यहां पर क्या बच गया निन फिर टेटा लिखे अब देखे तो किसा ही थीटा बंट को स्वर्मुला तो त स्वर्मुला ने फिर ग वर फ्रूप हो गया है कि यहीं दला था ना कि साइन 2 थीटा बराबर 2 10 थीटा बराबर 1 प्लस 10 थीटा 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 हमने ला दिया था आप तो फर्मूला अभी प्रूप हता है अब हम देखेंगे कॉस 2 थीटा वाला ओके चलिए उसको देखते हैं अब चलिए हम सीखते हैं होता है कि कॉस स्क्वाइर थीटा कॉस स्क्वाइर थीटा माइनस साइन स्क्वाइर थीटा है यह हमारा फर्मूला होता है देखेंगे इसको कैसे करेंगे सबसे पहले हम इसको हम प्रूप करते हैं कि कॉस्ट थीटा वार अब ऐसा होता कैसे है चलिए इसको हमने माल लिया एलेचेस और इसको माल लिया हमने आरेचेस तो हम चलते हैं एलेचेस से एलेचेस में क्या है आपका कॉस टू ठीटा यानि कॉस टू ठीटा के बदले मतलब टू ठीटा के बदले ठीटा पुलस ठीटा लिख भेंगे तो लिखें कॉस ठीटा पुलस ठीटा तो इस ठीटा को A माल लिए और इसको B माल लिए तो क्या बन गया फर्मुला Cos A plus B तो Cos A plus B का फर्मुला क्या होता है Cos A into Cos B आप पलुस पलुस है तो मैनस हो जाता है मैनस आपको फर्मुला सारा याद महां चाहिए sin A into sin B अब देखे अब क्या करेंगे A तथा B का मान देने पर आज़ा यह जल्दी से A तथा B का मान देने पर A का मान देंगे तो A ही होगा तो cos A ठीक है अब क्या करेंगे A का मान क्या था A का मान A नहीं है A का मान ठीटा है तो theta हो जागा, into B का मान क्या है, theta है तो B का मान दे दिया, minus A का मान theta, और B का मान theta, तो B का मान दे दिया cos theta into cos theta यानि, cos square theta minus sin into sin sin square theta, देखिए हमने प्रूप कर दिया, cos to theta is equal to cos square theta, minus sin square theta इितना प्रूप कर दिया, बोहुत EG है तीक है अब देखिए इस फर्मूला से आपने और फर्मूला प्रणा था कि और क्या होता है और क्या फर्मूला पढ़े हैं कि 1-2sin2 ठिटा होता है चलिए इसको भी चिख लेते हैं और एक और होता है कि 2cos 2 स्कूरेब यह विद्गे इसको भी सिखेंगे ठीके आईए दोनों का भी प्रूप करते है इसको आटा करके अ गया इसको देखिए छलते हैं तो कॉस्रीटा का मानला पर тем जो होता है उसको लिख लेते हैं क्या होता है का स्कूरेब सी असकूरइब फर्मुला होता है ओके अब है इसको इसको सहारा से इसको कारेंगए देखिएगा से को सिर्क का ठीटा का फर्मौला क्या होता है आहाप प्लेल प्लेन हैं न हम भी पढ़ाएं आपको कि सिर्क ठीटा क फρί्मौला होता है 1-1-12-1 ये-जीम आप देखिए 1-1-2 बहुत दुनों को जोड़ देंगे तो मेनस नहाएगा? मेनस 2 sine squared theta देखे ऐसे को होड़ा रहा था 2 cos square theta minus 1 लाना है तो अब देखे का करेंगे इसको छोड़ देंगे इसको chain करदेंगे देखे यहाँ पर cos square theta minus sine square theta तो इस cos स्कॉ Bis देंगे जोड़र हो गया बहुत तीजी है अब देखिए और आपने अब देखिए हम प्रूब करते हैं 10 2a वाला, ठीक है, 10 2a इसको क्या होता है, आप बताइए, 2 10, यह नहीं, ठीटा लिखा चलेंगे, 2 10 ठीटा बारता, 1 minus 10 square theta आपको लाना है, देखिए कैसे इसको solve करेंगे, कुछ नहीं करना है, देखिए, बस आप चलिए इसको LHS माल लेजिए, और इसको RHS माल लेजिए, त LHS क्या है आपका, LHS से चलते हैं, LHS में आपका क्या है, 10 2 theta, 10 2 theta चलेंगे, 10 2 theta का बदले क्या लिख से, 10 10 का 10, और 2 theta के बदले हम लिख सकते है, theta plus theta, इसको माल लेजिए A और इसको B, अब क्या करेंगे, यहां से हो जाएगा, 10 A plus B, ठीक है, 10 A plus B हो जाएगा, तो A 10 A plus B क्य होता है, 10 A plus 10 B बाटा, 1 minus 10 A into 10 B, अब क्या करेंगे, A B है, A B का मान रख देंगे, A B का मान थिटा है, B का मान थिटा है, तो सब जगा रख दिजिए, उसी तरह सब बनेगा, 10 theta plus 10 theta, अब बाटा नीचे हो जाएगा, 1 minus 10 theta into 10 theta, यहां सिखा हो जाएगा, 10 theta, 10 theta, जोड़ेंगे, तो 2 10 theta, अब बाटा, 1 का 1 minus, 10 theta into 10 theta, कितना हो जाएगा, 10 square theta, अब का प्रूप, सब एक ही तरह से बनता है फर्मला, तब हम 2 वोला प्रूप नहीं करेंगे, अब हम चलते हैं, 3 वोला प्रूप करने, 3 भी आपको करके दिखा जाते हैं, जैसे sin 3 theta का प्रूप क्या होता है, उसको एक प्रूप करके दिखाते हैं, और बाकी सब जितना बच गया, आप इसको करते रहना, ओके, 2-3 बच गया, उनको आपको करना है, जस्ट इसी तरह सब बनेगा, ओके, आईए, उसको भी देख लेते हैं, अब दिखिए अब हम देखते हैं, sin 3 theta का प्रूप ठीक है, sin 3 theta का प्रूप ठीक है, sin 3 theta का प्रूप ठीक है, तो देखिए, इसको कैसे सल परेंगे, ध्यान दिजिएगा, हाँ, इसको हम बोलते हैं, LHS, ये थोड़ा आपको आच्छा को चलिए, ठीक है, एप्रूप करने माजा थोड़ा तो इसलिए आप इसको ध्यान से दिखिए, कुछ नहीं करना है, बस ध्यान दिजिएगा, ये होता है, LHS से हम चल रहे है, LHS आपका क्या है, sin 3a है, तो sin 3a है, तो 3 theta का बदले, 2 theta पलस theta लिख सकते हैं, तो लिख लिजिए, sin 2 theta पलस theta हमने लिख लिए, इसको हमने माल लिया अब क्या करेंगे, देखें, क्या हो जाएगा यहां से, sin a plus b, sin a plus b का फर्मूला क्या होता है, लिखिए, sin a into cos b plus cos into sin b, ये आपका फर्मूला होता है, ओके, अब हम क्या करेंगे, a तथा b का इसे मान दीजिए, तो a तथा b का मान क्या है, a का मान है 2 theta, b का मान है theta, उसमें a तथा b का मान दीजिए, तो क्या हो जाएगा, a का मान है 2 theta, sin 2 theta हो गया, into, b का मान का है theta, तो ये हो गया, cos theta, अब पलस, cos 2 theta into, b का मान है theta, sin theta हो गया, इतना हो गया, अब इसको दि flash को देखे कैसे आगे संव औरहेंगे हैज इस साॉंढ इसकी डिडकी टो साहिटा जो है स्का फर्मूला वता है अब ही अपने पढ़ा कि być तूर साहंट तो पॉर सफीड़ीया ंटू कोरّा घ्टा फारन करो ओके इसका फर्मूला इतना हमने फिटा एंटू साइन फिटा अभी आपने पढ़ा है कि को अब दीखे क्या करेंगे इस टू साइन फिटा जिएंग का त्यों यहां देखें को फिटा एंटु को फिटा क्या हो जाएगा कौस स्क्वाइर फिटा हो गया ओके अपलास यह प्लस 1 का 1 माइनस अब यह देखिए यह तो हमारा इंटुम है तो इसको ऐसे कर लेंगे 1 माइनस 2 sin square theta इंटु sin theta इसको जियों का थियाँ छोड़ दियाँ अब देखिए क्या करेंगे 2 sin theta जियों का थियाँ into हैं तो इसको ब्रेकेश्ट में कर लेते हैं अब कौस स्कॉर्ट ठीटा का फ़रूला क्या होता है 1 minus sin square theta plus अब देखिए इस sin theta को इसमें गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा sin theta minus sin को sin square में करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 sin q theta होगा अब देखिए इसको भी इसमें multiple कर देते हैं तो क्या हो जाएगा वन से इतना से करेंगे तो two sine theta- इस से करेंगे तो कितना हो जाएगा ? two sine q theta plus sine theta minus two sine q theta अब देखिए two sine theta और sine theta कितना हो जाएगा ? 3 sin theta minus 2 sin q theta minus 2 sin q theta कितना हो जाएगा minus 4 sin q theta देखिए हमने अभी प्रूब कर दिया तो ए थोड़ा कोशन मजदार था ठीक है 3 sin theta minus 4 sin q theta हमने ला दिया देखिए एक कोशन बहुत ही अच्छा लागा हमको बताने में लो में आफ्प भी है आपको ध्यान देना है जहाँ जहाँ पर्यॉर्टन की है वहां देखिए लगाद़ी है कि हम फर्मूला लगाए है ऐब वहाँ पर ऐसा कर लीज़े किऊ खरनाे है चेंज किया है बाद में भी आप लोग कॉपी खोलेंगे तो आपको पता चल जागा इसा है ठीक है तो आप लोग ध्यान दिजेगा नहीं समझाए तो एक बार फिर इस वीडियो का देखिए कैसे कैसे हमने चेंज किया है ओके यह भी पूरूप हो गया अब हम देखेंगे सबस्क्रणा होता है झाले चलिए उसको भी देख लेता है अब देखिए हम देखते हैं तैन फृफ फ्रीच चीटा बड़ाबर लेकिंद il फ्रीम थीटा फाष्ञरतू होता है अब हैं तो देखें सब सर्फ ह zobhan약 करेगा यह होता है ले JustTN Л80 से चलते हैं कि बैए से देखिए उत तो ऑपनंक है करें जो सकते हैं कंगे द्रीस का बन्हें करें टेन का टेन का टेन और थिर्ट्रीट जानशे के लिखसें थीटा प्लस ठीटा फ्लस ठीटा, ऐसा हमने लिख सकता है, इस ठीटा को हमने A मान लिए, इसको B, इसको C, तर तक या फ्रमूला बन गया, क्या फ्रमूला बना, A प्लस B प्लस C हमारा फ्रमूला बन गया तो इस 10A पुलस 10B पुलस 10C का फर्मूला आपने पढ़े हैं क्या पढ़े हैं होता है 10A पुलस 10B पुलस 10C माइनस 10A इंटू 10B इंटू 10C आपने फर्मूला ये पढ़ चुके हैं ओके उसके पाद यहां से क्या कर लेंगो तो 1-1-10A इंटू 10B माइनस 10B इंटू 10C माइनस 10C इंटू 10A ओके अब देखें क्या कर लेंगे अब हम A, B, C का माल रख दें जहां-जहां A है ठीटा रख देंगे जहां B है ठीटा जहां C है ठीटा रख देंगे तो क्या हो जाएगा 10C plus 10C plus 10C minus 10C into 10C into 10C into 10C बात णिचे लेके उसी तरह जहां-जहां ABC उसको भर देंगे 10C into 10C into 10 data 10C into 10C into 10 data कितना मां 10C बागो? 10C into 10 देख लिख दो चलिए कोई नहीं हमकोई मज़ा रहे है अब लोग भावा ठीटा-ठीटा लिखते चले जाओ तो आपका और, सब जितना था यह सब पूरूब हो गया ओके अब आपको बच गे सम मल्टिपल का देखिए अब यहां पर इसकी पर पूरा आता होगा ठीक है पूरा जो सब माइटिपल का फर्मला होता है यहां पर हमने नोट में से सम माइटिपल का फर्मला यहां पर आता होगा यहां से बढ़ियां से आप लोग कोपी पर लिख लिएगा इसको पूरूप करने का उसकता आप लोग को नहीं है ठीक है जब आप सकता होगी आप लोग को बताया जाएगा तब तक आप लोग सिर्फ फर्मुला को देखिए याद रखिएगा कहीं कहीं काम आता है ओके तो मिलते हैं अगले वीडियो में यह पार्ट 6 था मिलते हैं पार्ट 7